नमस्कार, truth of astro life YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप अगर हमारे चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारे इस यूट्यूब चैनल के ऊपर ज्योतिष, वास्तु एवं प्रत्येक वर्ष के शुभ मुहूर्त का ज्ञान प्राप्त होगा। विवाह के लिए कौन सा दिन, तिथि, नक्षत्र शुभ है, राशि के अनुसार विवाह के लिए मुहूर्त का चयन कैसे करें, इन सब के ऊपर वीडियो बना हुआ है जो आपको प्लेलिस्ट या आई बटन में मिल जाएगा। उस वीडियो को भी आप अवश्य देखें। तो आइए विवाह मुहूर्त के बारे में जानते हैं। आज के वीडियो में बात करेंगे 2022 के अप्रैल और मई के विवाह मुहूर्त के बारे में। जनवरी और फरवरी के ऊपर वीडियो बना हुआ है जो आपको प्लेलिस्ट या आई बटन में मिल जाएगा। तो अप्रैल का पहला मुहूर्त है 15 अप्रैल, शुक्रवार, चैत्र मास शुक्ल पक्ष चतुर्दशी तिथि, विवाह नक्षत्र है उत्तरा फाल्गुनी उपरांत हस्त। दिन में साढ़े ग्यारह बजे से मृत्युवान प्रारंभ हो रहा है, इसलिए समय का चयन सुबह साढ़े ग्यारह बजे से पहले करें। सत्रह अप्रैल रविवार, वैशाख कृष्ण पक्ष प्रतिपदा तिथि, विवाह नक्षत्र है स्वाति, जो प्रातः आठ बजे से प्रारंभ हो रहा है और दिन रात है। उन्नीस अप्रैल मंगलवार, वैशाख मास कृष्ण पक्ष तृतीया तिथि, विवाह नक्षत्र है अनुराधा, प्रातः छः बजे से रात्रि चार बजे तक। प्रातः आठ बजे से सायं सात बजे तक मृत्युलोक का भद्रा है, अतः सायं सात बजे के बाद का समय का चयन करें। बीस अप्रैल बुधवार, वैशाख कृष्ण पक्ष चतुर्थी तिथि, विवाह नक्षत्र है मूल, जो रात्रि में दो बजकर के तीस मिनट के बाद प्रारंभ हो रहा है। इक्कीस अप्रैल गुरुवार, वैशाख मास कृष्ण पक्ष पंचमी तिथि, विवाह नक्षत्र है मूल, जो रात्रि में एक बजे तक ही है। रात्रि में एक बजे से पहले विवाह समय का चयन करें। बाईस अप्रैल शुक्रवार, वैशाख मास कृष्ण पक्ष षष्ठी तिथि, विवाह नक्षत्र है उत्तराषाढ़ा, जो रात्रि में ग्यारह बजकर के बीस मिनट से प्रारंभ हो रहा है। तेईस अप्रैल शनिवार, वैशाख मास कृष्ण पक्ष सप्तमी तिथि, विवाह नक्षत्र है उत्तराषाढ़ा, जो रात्रि में नौ बजकर के चालीस मिनट तक है।
यानी रात्रि में नौ बजकर के चालीस मिनट से पहले विवाह समय का चयन करें। सत्ताईस अप्रैल बुधवार, वैशाख मास कृष्ण पक्ष द्वादशी तिथि, विवाह नक्षत्र उत्तरा भाद्रपद, जो शाम में छः बजकर के पाँच मिनट से प्रारंभ हो रहा है। सायं छः पैंतालीस से वैधृति योग का भी प्रारंभ हो रहा है। अब आइए मई के मुहूर्त के बारे में जानते हैं। तो मई का पहला मुहूर्त है दो मई सोमवार, वैशाख मास शुक्ल पक्ष द्वितीया तिथि, विवाह नक्षत्र है रोहिणी, जो रात्रि में ग्यारह बजकर के बीस मिनट से प्रारंभ हो रहा है। ग्यारह बीस के बाद विवाह समय का चयन करें। तीन मई 2022 मंगलवार, वैशाख मास शुक्ल पक्ष तृतीया तिथि, विवाह नक्षत्र है रोहिणी उपरांत मृगशिरा। रात्रि में ग्यारह बजकर के बीस मिनट से मृत्युवान प्रारंभ हो रहा है, अतः रात्रि में ग्यारह बीस से पहले समय का चयन करें। चार मई बुधवार, वैशाख मास शुक्ल पक्ष चतुर्थी तिथि, विवाह नक्षत्र है मृगशिरा, जो रात्रि में चार बजे तक है और रात्रि में बारह बजकर के बीस मिनट तक मृत्युवान है। तो बारह बजकर के बीस मिनट के बाद और चार बजे से पहले के समय का चयन करें। नौ मई सोमवार, वैशाख मास शुक्ल पक्ष अष्टमी तिथि, विवाह नक्षत्र है मघा, जो दिन में एक बजकर के तीस मिनट से प्रारंभ हो रहा है। दस मई मंगलवार, वैशाख मास शुक्ल पक्ष नवमी तिथि, विवाह नक्षत्र है मघा, जो दिन में दो बजकर के पचास मिनट तक है। ग्यारह मई बुधवार, वैशाख मास शुक्ल पक्ष दसवीं तिथि, विवाह नक्षत्र है उत्तरा फाल्गुनी, जो दिन में तीन वर्ग तीन बजकर के पचपन मिनट के बाद प्रारंभ हो रहा है। बारह मई गुरुवार, वैशाख मास शुक्ल पक्ष एकादशी तिथि, विवाह नक्षत्र है उत्तरा फाल्गुनी उपरांत हस्त, यानी दोनों ही नक्षत्र विवाह का नक्षत्र है। तो समय का चयन दिन रात में कभी भी कर सकते हैं। चौदह मई शनिवार, वैशाख मास शुक्ल पक्ष त्रयोदशी तिथि, विवाह नक्षत्र है स्वाति, जो दिन में तीन बजकर के पचास मिनट के बाद प्रारंभ हो रहा है। पंद्रह मई रविवार, वैशाख मास शुक्ल पक्ष चतुर्दशी तिथि, विवाह नक्षत्र है स्वाति, जो दिन में तीन बजे तक है।
18 मई बुधवार, ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष तृतीया तिथि। विवाह नक्षत्र है मूल, जो दिन में तीन बजकर के पचास मिनट से प्रारंभ हो रहा है। उन्नीस मई गुरुवार, ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष चतुर्थी तिथि। विवाह नक्षत्र है मूल, जो दिन में नौ बजकर के पंद्रह मिनट तक है। तो विवाह समय का चयन नौ बजकर के पंद्रह मिनट से पहले करें। बीस मई शुक्रवार, ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष पंचमी तिथि। विवाह नक्षत्र है उत्तराषाढ़ा, जो प्रातः साढ़े सात बजे से प्रारंभ हो रहा है। चौबीस मई मंगलवार, ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष नवमी तिथि। विवाह नक्षत्र है उत्तरा भाद्रपद, जो रात्रि में दो बजे से प्रारंभ हो रहा है। पच्चीस मई बुधवार, ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष दशमी तिथि। विवाह नक्षत्र है उत्तरा भाद्रपद उपरांत रेवती। दिन में एक बीस दिन में एक बीस तक भद्रा है और सायं साढ़े सात से मृत्युबान प्रारंभ हो रहा है। तो दोपहर का एक बीस से सायं सात बजे तक के ही समय का चयन करें। छब्बीस मई गुरुवार, ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष एकादशी तिथि। विवाह नक्षत्र है रेवती, जो रात्रि में दो बजकर के बीस मिनट तक है। रात्रि में साढ़े आठ बजे तक मृत्युबान है। तो विवाह समय रात्रि में साढ़े आठ बजे के बाद और दो बजकर के बीस मिनट से पहले। इकतीस मई मंगलवार, ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष प्रतिपदा तिथि। विवाह नक्षत्र है रोहिणी उपरांत मृगशिरा, यानी दिन रात विवाह नक्षत्र भोग कर रहा है। ये 2022 के अप्रैल और मई का मुहूर्त है। आगे के मुहूर्त के बारे में आने वाले वीडियो में बात करेंगे। आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।